पवन और पायल देव के फैंस बेताब हैं पवन सिंग और पायल देव के नेक्स पंजाबी हिंदी मिक्स गाने के लिए आपको ये बता दे कि इन दोनों के फैंस ये चाह रहे हैं कि ये गाना जितना जल्दी हो सके उतने जल्दी आए तो भही इस गाने से जुड़ी हुई आ क्योंकि एक बहुत ही बहतरीन म्यूजिक डिरेक्टर है आदित्यदेव वो भी पहुचे हुए थे और यहां पायल देव ने पवन सिंग को राखी बांदी और उसके बाद उनके गानों पे डिसकर्शन चला यह डिसकर्शन काफी देर तक चला और आपको बता दे कि इस गाने को लेकर पायल और पवन दोनों काफी सीरियस है क्योंकि यह दोनों पहली बार कुछ नया और हटके कर रहे हैं खासकर पवन सिंग के लिए तो यह जर्नी बिल्कुल नहीं होगी क्योंकि पवन सिंग ने कभी भी कोई पंजाबी गाना नहीं गाया है यह पहली बार होगा ये गाना एक dance नमबर होगा इसकी भी information पायल देव ने अपने live में आकर दे दी थी और तो और इस गाने से जुड़ी हुई एक और बात पायल देव ने लोगों को बताई ये गाना जब release होगा तो अब तक किस सारे record तोड़ेगा यानि कि आप समझ सकते हैं कि ये कितने पायल देव ने बहुत पहले बता दिया था कि हम बहुत ही अलग और हट के काम करने वाले हैं जो कि फैंस की आखें फटी की फटी रह जाएंगे यानि कि जितने भी सारे पवन सिंग के फैंस हैं उनके लिए अब कमर कसने का वक्त आ गया है क्योंकि उनके गाने की शूटिं और रिकॉर्डिंग की बात करें तो आपको ये भी बता दें कि रिकॉर्डिंग इस गाने की पवन सिंग एक से दो दिन में ही फूरी कर लेंगे क्योंकि इस गाने को बहुत पहले ही लिखा जा चुका है जब बारिश वाला सौंग पर डिसकॉर्शन हुआ था तभी इस गा उनके लिए बहुत ही जल्दी बहुत बड़ा धमाका होने वाला है भुझपुरी जगत की होट और मसाले दरगाशिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं